भगवान शिव का एकमात्र अवतार जिसकी पूजा नहीं की जाती है, जानिए क्यों। हिन्दू धर्म से संबंधित तमाम ग्रंथ और दस्तावेज उपलब्ध हैं, जिसमें लिखी बातें हमें सनातन धर्म के बहुत से रहस्यों से परिचित करवाते हैं। ये बात हम सभी जानते हैं कि हिन्दू धर्म में त्रिदेव यानी कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश का बहुत महत्व है। तैंतीस करोड़ देवी देवताओं में अधिकांश भगवान विष्णु के ही अवतार हैं, लेकिन पुराणों के अनुसार भगवान शिव ने भी 19 अवतार लिए थे, जिसमें से 18 की पूजा की जाती है। लेकिन एक अवतार ऐसा भी है जिसकी एक गलती की वजह से ना तो उन्हें सम्मान प्राप्त हुआ और ना ही उनकी पूजा अर्चना की जाती है। कौन है वो अवतार और ऐसी क्या गलती थी जिसकी वजह से उसे दंड प्राप्त हुआ, इसे जानने के लिए वीडियो आप लास्ट तक देखते रहिए। तो mahabharat काल में कौरव पांडव के गुरु रहे द्रोणाचार्य के पुत्र ashwatthama को ही भगवान शिव का उन्नीसवां अवतार माना जाता है। द्रोणाचार्य द्वारा भगवान शिव के कठोर तपस्या के बाद उन्हें वरदान के रूप में संतान की प्राप्ति हुई थी और उसका ही नाम ashwatthama था। भगवान शिव, जिन्हें काल और रुद्र भी कहा जाता है, उनके अवतार के रूप में जन्म लेने की वजह से ashwatthama एक महान, ताकतवर और अत्यधिक क्रोधित योद्धा था। आगे चलकर ashwatthama mahabharat के युद्ध के महत्वपूर्ण किरदार बने, जिन्होंने कौरवों की ओर से इस युद्ध में भाग लिया था। तो जैसा कि आपको पता होगा, mahabharat में कौरवों की हार हुई थी और mahabharat के युद्ध की समाप्ति के बाद ashwatthama ने पांडवों के पांच पुत्रों का नींद की अवस्था में ही वध कर दिया था। पुत्रों की मृत्यु से हताश पांडव और भगवान कृष्ण ashwatthama के पास पहुंचे। अर्जुन ने अपने पुत्रों की हत्या होने की वजह से गुस्से में आकर ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करने की ठानी। अर्जुन के अलावा ashwatthama ही एकमात्र ऐसा योद्धा था जो ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करना जानता था। उसने भी जवाब में अर्जुन के ऊपर ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करने की ठानी। ब्रह्मास्त्र चारों ओर तबाही मचा सकता था, इसीलिए वेद व्यास और भगवान कृष्ण ने अर्जुन और ashwatthama को अपने अपने ब्रह्मास्त्र को वापस लौटाने को कहा। यहाँ पर अर्जुन ब्रह्मास्त्र के प्रयोग को फेरना अच्छी तरह से जानता था, लेकिन ashwatthama के लिए ये संभव नहीं था। तब ashwatthama ने अपने चलाए हुए ब्रह्मास्त्र को अभिमन्यु की गर्भवती पत्नी उत्तरा की ओर चला दिया और ब्रह्मास्त्र की वजह से उत्तरा की मृत्यु हो गई। इस अपराध के लिए भगवान कृष्ण ने ashwatthama के ऊपर अपने सुदर्शन से प्रहार किया और उसके सिर पर लगे मणि को निकाल लिया और ashwatthama को श्राप भी दिया था कि सृष्टि के अंत तक इस धरती पर अकेला ही भटकता रहेगा। और ऐसा माना जाता है कि आज भी ashwatthama पृथ्वी पर भटक रहे हैं और उनके सिर पे एक जख्म भी है जहां से मणि निकाला गया था। ashwatthama की इस कहानी से एक बड़ी सीख मिलती है कि आधी जानकारी खतरनाक होती है। यहाँ पर ashwatthama को ब्रह्मास्त्र चलाना तो आता था, लेकिन उसे वापस लौटाना नहीं आता था। साथ ही ये बात भी साबित होती है कि क्रोध मनुष्य का सबसे बड़ा दुश्मन है, जो सिवाय नुकसान के और कुछ नहीं पहुंचाता। तो दोस्तों, वर्तमान समय में कई लोगों ने ऐसा दावा किया है कि उन्होंने ashwatthama को देखा है। तो ashwatthama को देखे जाने वाली स्टोरी का डिस्कशन हम लोग किसी और वीडियो में करेंगे। इसके लिए अभी आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले वीडियोस आपसे मिस ना हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।